Hi friends, information and technology के इस युग में web and app based service industry बहुत तेज़ी से ग्रो करती जा रही हैं। आज बहुत सारी ऐसी वेब हैं, ऐप्स हैं जो सर्विस इंडस्ट्री में हैं और जिन्होंने करोड़ों रुपए बनाए हैं, और ना केवल करोड़ों रुपए बनाए हैं बल्कि उनकी वैल्यूएशन भी मिलियन में है। और आपको भी ऐसा लगता है कि क्यों ना मैं भी इसी इंडस्ट्री में एंटर करूं, क्योंकि इस इंडस्ट्री में करना क्या है, एक वेबसाइट डेवलप करनी है, एक ऐप डेवलप करनी है और सर्विस प्रोवाइडर से बात करनी है, मैनेजमेंट करना है और बिजनेस शुरू कर देना है। तो आज मैं बात करूंगा उन सक्सेसफुल ब्रांड्स ने क्या-क्या सेटअप किया, कितना समय लगा, कितनी इन्वेस्टमेंट लगी और कितनी कितनी फंडिंग मिली, और आप कैसे अपनी लाइफ में उस करियर में जाने के लिए अपनी सारी तैयारी कर सकते हैं, कितना समय और कितना फंड लगेगा और कब आपकी कंपनी एक अच्छे इन्वेस्टर से मिलकर अच्छी फंडिंग ला सकती है, इस बारे में बात करेंगे। तो बहुत सारी ऐप्स जो कामयाब हुई हैं, जैसे ola. ola की खुद की कोई कार नहीं है। ola क्या काम करता है, एक सर्विस प्रोवाइडर के रूप में काम करता है। मतलब एक व्यक्ति अपनी गाड़ी ट्रांसपोर्ट में लगाना चाहता है और एक व्यक्ति कैब को हायर करना चाहता है, तो ola एक सर्विस के रूप में कुछ चार्ज लेता है जो उसकी इनकम होती है। मतलब यहाँ पर अपना खुद का सेटअप नहीं लगाना पड़ा, उन्होंने केवल एक वेब और एक ऐप डेवलप की है और लोगों से टाई अप किया है, एंड यूज़र से टाई अप किया है, प्लस सर्विस प्रोवाइडर से टाई अप किया है। तो ऐसी बहुत सारी ऐप हैं, ola है, uber है, delivery है, फास्ट टैक्सी है, ड्रूम कार है, zepto है, zomato है। zomato भी क्या काम करता है, रेस्टोरेंट में भी यही काम करता है, उनका खुद का कोई रेस्टोरेंट नहीं है, वो टाई अप करते हैं ऐसे रेस्टोरेंट से जो फूड सप्लाई देना चाहते हैं, और कोई भी ऑर्डर बुक करता है तो वहाँ से पिक करते हैं और वहाँ पर डिलीवर कर देते हैं और इनकम के रूप में कमीशन कमाते हैं। तो यहाँ पर सेटअप ऑफ मैन्युफैक्चरिंग नहीं लगता, फैक्ट्री सेटअप नहीं लगता, तो आपको लगता है कि zomato की तरह काम कर सकते हैं। क्विकर भी यही काम करता है, कार देखो dot com, O rickshaw dot com, O L X, cars twenty four, Jugnu, wheel आई। आजकल ट्रक्स में अगर आप सर्विस लेना चाहते हैं, जैसे हम कैब की सर्विस लेते हैं, वैसे ट्रक की सर्विस के लिए व्हील आई है। तो इन सभी ब्रांड्स की अपार सफलता और इनकी फंडिंग के वॉल्यूम को देखने के बाद ना बहुत सारे युवा साथियों के मन में एक प्रश्न आता है कि मैं भी app based business करना चाहता हूं, क्योंकि यहाँ समय कम लगता है और पैसा कम लगता है। तो आइए चलिए आज हम बात करते हैं कि अगर आप वेब बेस्ड इंडस्ट्री में एंटर करते हैं, ऐप बेस्ड इंडस्ट्री में एंटर करते हैं और सर्विस प्रोवाइड करना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहली चीज़ कितना समय लगेगा, समय के साथ साथ कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा, इन्वेस्टमेंट के बाद कब आप इनकम जनरेट करना शुरू करेंगे और कब आपका प्रोजेक्ट इस लायक होगा कि बहुत सारे लोग आपको फंडिंग दे सकें, ताकि आपका जो प्लान है वो सक्सेस होकर आपके गोल तक पहुंच सके। मतलब आप एक मिलियन डॉलर कंपनी बनाना चाहते हैं। तो इसी विषय पर हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं web and app based industry. जब आप शुरू करना चाहते हैं तो आपको लगता है कि चलो यार एक वेबसाइट बना लेते हैं, एक ऐप बना लेते हैं और थोड़ा सा मैनेजमेंट का स्टाफ रख लेते हैं, उनका काम होगा सारे काम को मैनेज करना, वेब को और ऐप को मैनेज करना, और लोग अपने आप आना शुरू कर देंगे और लोग अपने आप ऐप डाउनलोड करना शुरू कर देंगे। पर दोस्तों ऐसा नहीं होता है। अगर आप इस इंडस्ट्री में एंटर करना चाहते हैं तो क्या-क्या चीज़ें आपकी लगने वाली है, पहले उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले लगेगा आपका complete web and app based business के लिए कंप्लीट सेटअप। अब उस सेटअप में क्या आएगा, एक सेटअप की एक कॉस्ट होगी। उस सेटअप में क्या क्या आएगा, जैसे कंप्यूटर्स, दस से पंद्रह कंप्यूटर लगेंगे आपके और दस से पंद्रह लैपटॉप, फाइन। उसके बाद अलग अलग सॉफ्टवेयर्स हो गए, डिज़ाइनिंग के सॉफ्टवेयर हो गए, वेब से संबंधित सॉफ्टवेयर हो गए, फिर बहुत सारा वेब होस्टिंग स्पेस हो गया, वेब होस्टिंग डोमेन हो गया, और बहुत सारी चीज़ें आपको लेनी होगी, वो सॉफ्टवेयर बेस्ड में आ गया। और आपको करना होगा ऑफिस सेटअप अपने स्टाफ के लिए, वो स्टाफ वहाँ बैठकर काम करे जिसके लिए आपको एक ऑफिस सेटअप चाहिए। तो आपको क्या लगने वाला है, एक वन टाइम सेटअप कॉस्ट। मतलब आपको सबसे पहली बात, अगर मैं एरिया की बात करूं तो आपको बारह सौ से पंद्रह सौ स्क्वायर फीट का एरिया लगेगा, चाहे वो आपका अपना हो मतलब ओन हो या रेंटेड हो। अगर रेंटेड होगा तो ऑन एवरेज उसका रेंट पचास हज़ार रुपये से लेकर एक डेढ़ लाख रुपए तक होगा। डिपेंड करता है कि आप किस एरिया में इस तरह का सेटअप लगाने जा रहे हैं। और जब आप दस बारह कंप्यूटर, दस बारह लैपटॉप, मतलब बीस पच्चीस लोगों की सिटिंग के बारे में बात करेंगे, इतना सेटअप आप इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे, डेवलप करेंगे, एयर कंडीशनिंग है, आपका सिटिंग अरेंजमेंट है, आपका ऑफिस केबिन है, है ना, स्टेशनरी है, बहुत कुछ आप जब सेटअप करेंगे तो इसमें जो आपका इन्वेस्टमेंट आने वाला है वो चालीस से पचास लाख रुपए आएगा। और ये डिपेंड करता है कि आप किस तरह से इस वन टाइम सेटअप को तैयार करते हैं, आप कितने किस स्केल पर आप इस बिज़नेस को शुरू करना चाहते हैं। हो सकता है आप पाँच सात लाख रुपए में भी शुरू कर सकते हो। आप सोचते हैं मैं घर से शुरू कर लूँगा या मेरे घर पे एक एक्स्ट्रा फ्लोर है वहाँ से शुरू कर लूँगा, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये जो कॉस्ट है ना वेरी करती है हर बार इस डिसीजन पे कि आप किस लेवल की इन्वेस्टमेंट करके बिजनेस शुरू करना चाहते हैं। पर जब आप एक फुल फ्लैश तरीके से काम करते हैं ना, तो इतनी इनिशियल कॉस्ट आपकी आने वाली है। इनिशियल कॉस्ट तो एक बार लग गई, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है कि उसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या होगी, हर महीने क्या कॉस्ट लगने वाली है और कितना स्टाफ आपका लगेगा, ये सारी बातें समझना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि बहुत सारे लोगों के मन में अभी भी, युवाओं के मन में कन्फ्यूज़न है कि एक वेबसाइट और एक ऐप चाहिए और दो चार बंदे चाहिए, आराम से मैं इस काम को कर लूँगा। तो सबसे पहली चीज़, जो जगह आपने ली है उसका रेंट, क्योंकि जब आपने इन जो वन टाइम सेटअप लगाया वो तो एक बार लग ही गया, पर अगर आपकी रेंटेड जगह है तो उसका रेंट आपका जाने वाला है, वो कुछ भी हो सकता है, fifty thousand to one point five thousand based on कहाँ कर रहे हैं। Monthly electricity bill, miscellaneous expenses, tea, coffee, stationery और बहुत सारे ऐसे खर्चे होते हैं जो मिसलेनियस एक्सपेंसेस में आते हैं। इसके अलावा आप जो स्टाफ आपको चाहिए जो इस काम को करेगा, उसमें चाहिए आपको वेब एंड ऐप डिज़ाइनर, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो वेब और ऐप दोनों पर काम करता हो। पर ऑन ऑन एवरेज आपका सिंगल एम्प्लॉय से काम नहीं होगा, आपको दो लोग चाहिए कम से कम। एवरेज सैलरी होगी पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार रुपये, वो भी एक एवरेज, मतलब एक ठीक ठाक पर्सन की जो सैलरी होगी वेब एंड ऐप डिज़ाइनर की पच्चीस से तीस हज़ार रुपये। तो आपके एक तरह से पचास से साठ हज़ार रुपये ये खर्च हो गए पर मंथ। उसके बाद वेब एंड ऐप डेवलपर, दोस्तों डिज़ाइनर और डेवलपर दोनों अलग अलग होते हैं। डेवलपर भी आपको दो चाहिए, तो यहाँ पर भी आपके पचास हज़ार से साठ हज़ार रुपये खर्च हो गए पर मंथ। आपको चाहिए ग्राफिक डिज़ाइनर जो आपके सारे वेब से रिलेटेड सारे ग्राफिक्स को डिज़ाइन करेगा, उसकी सैलरी भी होगी पच्चीस से तीस हज़ार मान लेते हैं, चलिए एक ही लगेगा तो लगभग तीस हज़ार रुपये आपका ये खर्चा हो गया। आपके कंटेंट राइटर, क्योंकि आपकी वेबसाइट से संबंधित, आपके काम से संबंधित जब आप काम करना शुरू करेंगे तो आपको वेब में बहुत सारा कंटेंट चाहिए होगा और आपको यूनिक कंटेंट चाहिए होगा। ऐसा नहीं आपने कहीं से कॉपी किया पेस्ट कर दिया। यूनिक कंटेंट राइटर जो आपका होगा उसकी भी पच्चीस तीस हज़ार रुपये सैलरी होगी मान लेते हैं। टेलीकॉलर्स, फ्रेंड्स आपको लगा कि मैं सर्विस प्रोवाइडर हूँ तो यहाँ पर आपका फैक्ट्री सेटअप नहीं है, मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, या आपको वो चीज़ें खरीदनी नहीं है जो आप सर्विस दे रहे हैं। कार की आप सर्विस दे रहे हो तो कार खरीदनी नहीं है, रेस्टोरेंट की आप सर्विस दे रहे हैं तो रेस्टोरेंट आपको खरीदना नहीं है ना। लेकिन आपके टेलीकॉलर होंगे, वो बात करेंगे अपने वेंडर्स से। जैसे आप कार अगर करना चाह रहे हैं तो जितनी भी जो कार अपनी कैब के रूप में चलाना चाहते हैं उन लोगों से बातचीत करना, उनसे मीटिंग करना, उनसे आपकी मीटिंग अरेंज करना मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव्स की, तो आपको दस से बारह टेलीकॉलर चाहिए। अगर बीस हज़ार रुपये भी सैलरी है तो लगभग दो लाख रुपये आपको पर मंथ तो आपको टेलीकॉलर्स की सैलरी चाहिए। उसके बाद मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव, ऐसा नहीं है कि आपके फ़ोन पर बात हुई और आपके टाई अप होना शुरू हो गए। आपको मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव चाहिए, आपको कम से कम दस से बारह मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव चाहिए, मतलब ढाई से तीन लाख रुपए पर मंथ आपके मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की कॉस्ट आएगी। मैनेजमेंट स्टाफ चाहिए आपको, इतने सारे लोग आपके पास हैं, ऐसा नहीं है कि आप सबको मैनेज कर लेंगे, उसके लिए मैनेजमेंट स्टाफ चाहिए। मान लीजिए दो लोग मैनेजमेंट स्टाफ में हैं तो सत्तर हज़ार रुपये से नब्बे हज़ार रुपये मैनेजमेंट स्टाफ सैलरी हो गई। digital marketing के आपको लोग चाहिए। आपने अच्छी वेब डेवलप कर ली, आपने अच्छी ऐप डेवलप कर ली, लेकिन आपको उसको प्रमोट करने के लिए ही डिजिटली आपके पास टीम नहीं है, तो आप उस ऐप को कभी भी आगे नहीं बढ़ा पाएंगे। इसीलिए आपको digital marketing की टीम चाहिए। और digital marketing की टीम में भी सारे लोग चाहिए आपको, S E O, S M O, graphic designer, content writer, है ना। तो ये सारे लोग आपके लगने वाले हैं यहाँ पर। लगभग डेढ़ से दो लाख रुपए आपकी पर मंथ कॉस्ट आ जाएगी मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव्स की। ऑफिस ऑफलाइन ब्रांडिंग आपको करनी है, ऑफलाइन ब्रांडिंग में आ गए आपके, ये ऑप्शनल है, अभी स्टार्टिंग फेज पर हम नहीं कह सकते कि ऑफलाइन ब्रांडिंग आपको ज़्यादा करनी होगी, पर बोर्ड्स हैं, होर्डिंग हैं, यूनिपोल हैं, न्यूज़पेपर एडवर्टीजमेंट है, ये बहुत सारे ऐसे, मैं जनरल एडवर्टीजमेंट मांग लेता हूँ कि आप ऑफलाइन कर रहे हैं तो डेढ़ से दो लाख रुपये पर मंथ आपको ऑफलाइन ब्रांडिंग भी करनी पड़ेगी। इसके अलावा फ्लोर स्टाफ, जैसे आपका पीओन हो गया, साफ़ सफाई वाला व्यक्ति हो गया, पानी वानी पिलाने के लड़का हो गया, ये सारे लोग भी आप रखेंगे। तो जनरली आपका जो कॉस्ट आने वाला है पर मंथ वो आपका दस से बारह लाख रुपए पर मंथ आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट आएगी। फ्रेंड्स ये बातें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, कई बार क्या होता है कि कुछ युवा साथी थोड़ा बहुत पैसा इकट्ठा करते हैं, दो चार पाँच लाख, दस पाँच दस पंद्रह बीस लाख, और ये सोचकर कि चलो यार इस इंडस्ट्री में अपना भाग्य आजमाते हैं और वो इस इंडस्ट्री में कूद जाते हैं। लेकिन जब उनका सारा पैसा लग चुका होता है, सारी चीज़ें डेवलप हो चुकी होती हैं, तो उनके पास फर्दर पैसा ही नहीं होता उसको आगे रन करने के लिए। और वहीं पर इसीलिए कहा जाता है कि भारत जैसे देश में अट्ठानवे प्रतिशत स्टार्टअप केवल इस पूंजी के अभाव में फेल हो जाते हैं, या कई बार आइडिया ठीक ना होने की वजह से फेल हो जाते हैं, वो आइडिया कॉपीड होता है। फाइन। इसके अलावा ये तो हो गई आपकी सारी कॉस्ट। इसके अलावा आप समय कितना लगेगा ये समझना भी बहुत ज़रूरी है। आपको लगा कि एक महीने की कॉस्ट है दस बारह लाख रुपए, पर ये कितने महीने तक चलती रहेगी जो आपको अपने पास से भरनी है, है ना। सेटअप कॉस्ट वन टाइम हो गई, लेकिन सेटअप से पहले भी आपकी बहुत सारी कॉस्ट लगने वाली है। जैसे सबसे पहला आपका कंपनी का सेटअप।
मतलब आपका कंपनी का रजिस्ट्रेशन, आपका ब्रांड का रजिस्ट्रेशन, आपका ट्रेडमार्क, आपका जीएसटी नंबर, आपके बैंक अकाउंट, ये सारा काम जो है ना ऑफिशियल वर्क जितना भी है एक कंपनी को रजिस्टर करने का दो से तीन महीने का समय लग जाता है एक कंपनी को अगर आप फॉर्म करते हैं। इसके अलावा ऑफिस सेटअप, आपको ऐसा नहीं है कि आज आपने कंपनी बना के तैयार की, नेक्स्ट डे से आपके पास स्टाफ बैठना शुरू हो जाएगा। आप सारा पूरा ऑफिस डिज़ाइन करेंगे, सारा इंफ्रास्ट्रक्चर डिज़ाइन करेंगे, कहाँ आपके टेलीकॉलर बैठेंगे, टेलीकॉलर से रिलेटेड पूरा सेटअप बनेगा, आपके मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव कहाँ बैठेंगे, डिज़ाइनर्स कहाँ बैठेंगे, लंच लंच एरिया क्या होगा, मतलब सारी फैसिलिटीज़ आपको तैयार करनी होंगी, है ना। डिस्कशन एरिया क्या होगा, कॉन्फ्रेंस रूम कैसा होगा, वो सारा ऑफिस सेटअप आप तैयार करेंगे एक से दो महीने में। छः से आठ महीने का समय लगेगा आपका पूरा टेक्निकल सेटअप डिज़ाइन करने का, मतलब आपकी ऐप और आपका वेब। कई केसेस में ऐप, जब web app based web based business है उसमें ऐप सिंगल नहीं होती, दो तीन तरह की ऐप होती हैं। जैसे मान लीजिए आपने ola की तरह सर्विस प्रोवाइड करने का काम किया है, तो एक ऐप कौन सी हुई जिसको कंज्यूमर डाउनलोड करता है कि उसको ऐप बुक करनी तो कैसे करेगा। दूसरी ऐप कौन सी हुई, दूसरी ऐप होगी जो ड्राइवर मतलब कैब ड्राइवर के पास है, वो एक अलग ऐप है क्योंकि उसको कॉस्ट कैलकुलेट करनी है, उसको बिल देखना है। और एक ऐप कौन सी होगी जो आपका स्टाफ मैनेज करेगा, है ना। और इन सब के पीछे एक बहुत बड़ा वेब पोर्टल होगा जिससे सारा काम होगा, है ना। तो ये सारी चीज़ें भी समझना बहुत ज़रूरी है। आपका छः से आठ महीने का समय लग जाने वाला है, मतलब अगर छः महीने भी लग गया ना और दस लाख रुपये महीने भी आपकी कॉस्ट है तो साठ लाख रुपये आपके खर्च हो चुके होंगे। इसके अलावा तीन से पाँच महीने का समय लगेगा आपको अपनी कंप्लीट मार्केटिंग प्लस सारा स्टाफ रिक्रूटमेंट, अपॉइंटमेंट, ये सब कुछ करने में। और ये सब कुछ करने के बाद जब आपका सेटअप तैयार होगा ना, तो कम से कम एक साल, वन ईयर का आपको टाइम चाहिए, बीईपी, ब्रेक इवन पॉइंट, अपने बिजनेस को इतना एस्टेब्लिश करने में कि आपका जो जितना रेवेन्यू है इतना आ जाए कि आपकी सारी ऑपरेटिंग कॉस्ट कवर हो जाए। मतलब कि आपका अगर दस लाख रुपए पर मंथ का खर्चा है ना, तो उसको कवर करने के लिए अगर आपका दस परसेंट मार्जिन है तो आपको एक करोड़ की सेल करनी पड़ेगी, एक करोड़ का रेवेन्यू आपके पास जनरेट होना चाहिए ताकि दस परसेंट आपका प्रॉफिट आपका ब्रेक इवन पॉइंट कंप्लीट कर दे। इसके बाद कहीं जाकर आपकी प्लानिंग होती है कि आप फंडिंग के लिए किसी को अप्रोच करो। तो दो चीज़ें हैं समझना बहुत ज़रूरी है। एक तो सेटअप कॉस्ट जो आपकी चालीस से पचास लाख रुपए आने वाली है, फाइन, और ये डिपेंड करता है भाई, ये तो मिनिमम कॉस्ट मैंने आपको बताई है। अगर आप और एक बहुत एडवांस लेवल का आप सेटअप बनाते हैं ना तो एक डेढ़ करोड़ रुपए आपके सेटअप में लग जाते हैं, फाइन। बेसिक भी बनाते रहो पंद्रह बीस लाख रुपए लग जाते हैं। आप कैलकुलेट कर लीजिए, आप अगर आपके पास बीस दस लैपटॉप हैं, दस कंप्यूटर हैं, दस मोबाइल फ़ोन है, दस मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव के लिए फ़ोन है और उनके लिए सारा सिटिंग अरेंजमेंट है, एयर कंडीशनिंग है, सब कुछ करेंगे ना तो भी आपके तीस चालीस लाख रुपए लग जाने हैं। इसके अलावा आपका मंथली एक्सपेंस मैंने आपको बताया दस से बारह लाख रुपए पर मंथ। और आपका टोटल समय कितना लग रहा है? आपका पूरा सेटअप करने में आपको बारह महीने का समय लग रहा है, प्लस बारह महीने ब्रेक इवन पर जाने का, मतलब दो साल का समय यदि आपके पास है लगातार इस प्रोजेक्ट में पैसा लगाने का, तभी आप इस तरह के प्रोजेक्ट में एंटर करें। वरना कई बार हमने देखा है कि बहुत सारे स्टार्टअप्स थोड़ा बहुत पैसा इकट्ठा करते हैं और सारा पैसा इन्वॉल्व करते जाते हैं, इन्वॉल्व करते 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 जब तक वो चीज़ बन के आधी भी तैयार नहीं हो पाती, फिफ्टी सिक्सटी परसेंट तक पहुंचती है, तभी उनके पास पैसा खत्म हो जाता है। फिर वो पैसा पैसे के लिए सोचते हैं कहीं से एक इन्वेस्टर मिल जाए। कोई भी इन्वेस्टर आज के टाइम पर ना ऐसा नहीं है कि आपके स्टार्टअप आइडिया पर अच्छे से खूब दबा के पैसा लगा देगा। अगर कोई पैसा लगाता भी है, अगर आपका पचास लाख का खर्चा तो फिफ्टी परसेंट स्टेक होल्डिंग लेकर आपको दस बीस पचास लाख रुपए दे देगा। ऐसे नहीं है आपको one million, two million, five million, ten million, fifty million की फंडिंग मिल जाएगी। वो जब होता है जब आपका प्रोजेक्ट तैयार है। और फंडिंग जो एक कंसेप्ट है ना, वो आज नया नहीं रह गया, दस बारह साल हो गए इस बात को। आप ये मत सोचो कि इन्वेस्टर्स को कुछ आइडिया नहीं है। इन्वेस्टर्स को पता है कि सौ में से सत्तानवे स्टार्टअप तो फेल हो जाने हैं, तीन परसेंट स्टार्टअप है जिन पर हम पैसा बना सकते हैं, और वो भी जब जब उनको वाइबल लगता है कि इस प्रोजेक्ट में दम है। क्योंकि कहते हैं ना कि अगर हमारा बेबी है ना तो हमें लगता है हमारा बेबी दुनिया का सबसे सुंदर बेबी है। आपको अपना प्रोजेक्ट तो हमेशा सबसे बेस्ट लगता है। इस अभी तो आप उस पर काम कर रहे हैं, तभी तो आपने रिस्क लिया है, तभी तो आपने समय लगाया है, तभी तो आपने इन्वेस्ट किया है। अगर आपको अपने बेबी पर ही कॉन्फिडेंस नहीं होगा तो आप इन्वेस्ट भी नहीं करेंगे। लेकिन इन्वेस्टर को कॉन्फिडेंस जब आता है जब उसको लगता है कि इसकी वायबिलिटी मार्केट में है और ये प्रोजेक्ट अच्छा पैसा बना सकता है। लेकिन उसके लिए ज़रूरत है कि आपके पास, अब टोटल कैलकुलेशन सोचे ना, चालीस से पचास लाख रुपए आपके लग गए वन टाइम सेटअप पे, दस लाख रुपए महीने भी अगर आपका खर्चा है और दो साल तक आपको सर्वाइव करना पड़ जाए तो आपके कितने हो गए, दस लाख के हिसाब से एक साल के एक करोड़ बीस लाख और दो साल के दो करोड़ चालीस लाख प्लस पचास लाख, मतलब ढाई से तीन करोड़ रुपए का अगर आपका प्लान अप है, आपके पास इतना फंड है और दो साल का समय है जिसमें आप पैसा का ना कमाने के लिए भी तैयार हैं, तभी इसी तरह के प्रोजेक्ट में आप एंटर करें। या अगर आपके पास पूंजी कम है, मान लीजिए आपके पास पचास लाख रुपए हैं, तो आपको करना क्या है, इनिशियल लेवल पर अपना सारा प्रपोजल तैयार करके इन्वेस्टर्स ढूंढना शुरू करना है। और how to find out investor for startup funding, इससे रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस मेरे यूट्यूब चैनल पर दिए, उनको आप ज़रूर देखें कि इन्वेस्टर्स मिलते कैसे हैं, कौन-कौन से तरीके हैं इन्वेस्टर्स तक पहुंचने के। और इनिशियल लेवल के जो इन्वेस्टर होते हैं कौन होते हैं, friends, relative and known person, यही लोग होते हैं जो स्टार्टिंग में आपके साथ पैसा लगाते हैं। और वो कभी भी फ्यूचर वैल्यू पर पैसा नहीं लगाते कि अगले पचास साल बाद आपकी, अगले पाँच साल बाद आपकी वैल्यू पचास मिलियन हो जाने वाली है तो उसके हिसाब से अभी आप दस मिलियन ले लो और मुझे शेयर दे दो। वो नहीं करते इस तरह से। वो तो ग्राउंड रियलिटी के इन्वेस्टर होते हैं कि भाई ठीक है, एक करोड़ का खर्चा है, पचास लाख रुपए मैं देता हूँ तो मैं पचास लाख रुपए तो दूंगा लेकिन फिफ्टी परसेंट स्टेक होल्डिंग ले लूँगा।
क्यों? क्योंकि उसको भी पता है एक बहुत बड़ा रिस्क है, हो सकता है कि वो प्रोजेक्ट ना चले, या वो आपसे अश्योरेंस मांगेंगे कि भाई मेरे पैसे की अश्योरेंस क्या है, नहीं चला तो मेरे पैसा कितना वापस दोगे आप, कैसे करोगे उसको मैनेज, कितना मुझे इंटरेस्ट दोगे। आपके फ्रेंड्स, लिंक्स एंड रिलेटिव के लोग तो यही बात करने वाले हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, जब आप अपने स्टार्टअप को तैयार करेंगे ना तो बड़ी परेशानी आपके पास आने वाली है। तो सबसे पहले किसी भी प्रोजेक्ट को शुरू करने से पहले सबसे पहली चीज़ करो फाइनेंस की प्लानिंग, कि आप दो साल के लिए वो पैसा कैसे मैनेज करेंगे। दो साल तक क्या आप बिना किसी इनकम के काम करने के लिए तैयार हैं? और यदि आपका जवाब है हाँ, so this is the right time to start a new business in service industry with the help of web and app. आप बहुत अच्छे से शुभारंभ करें। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके साथ हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुंदर भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।